हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola E forty Android mobile phone में color inversion setting को आप कैसे इनेबल कर सकते हैं और कैसे इसका यूज़ होता है, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में setting पेज ओपन कर लेना है। setting पेज ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर आपको एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, ये वाला एक्सेसिबिलिटी पे आपको सिलेक्ट कर लेना है और इसके बाद एक्सेसिबिलिटी के इस पेज में आपको नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको color inversion का ये ऑप्शन मिल जाएगा। color inversion के सामने एक बटन दिया हुआ है, इसे आपको सिलेक्ट करना है तो ये setting जो है इनेबल हो जाती है। अभी setting इनेबल होने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी setting जो है किस तरीके से काम कर रही है कि हमारा जो है ये बैकग्राउंड पेज जो होता है मोबाइल फ़ोन का डिस्प्ले का, ये ब्लैक हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है ये आइकन्स आप देख रहे हैं, ये आइकन्स आप देख रहे हैं, इन आइकन की जो अंदर की जो शेप होती है, ठीक है, ये जो है inversion यानी कि अंदर की साइड में जो है वो हाईलाइट होते हैं, ठीक है, जो शेप होती है आइकन की। मैं आपको मोबाइल फ़ोन की होम स्क्रीन पे आके दिखा देता हूँ, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। जैसे फेसबुक हो गया, फेसबुक का एफ जो होता है वो हाईलाइट यहाँ पे हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है जैसे फ़ैन कोड है, फ़ैन कोड का एफ और सी यहाँ पर जो है ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है, ठीक है। तो इसी तरीके से ये color inversion setting काम करती है। जैसे कि आप यहाँ पे एयरटेल के आइकन में देख सकते हैं, एयरटेल के आइकन में जो है अंदर की साइड में एयरटेल जो है और उसका शेप जो है वो हाईलाइट हो रहा है, ठीक है। इस तरीके से color inversion setting जो है ये काम करती है, आपके पूरे मोबाइल setting में जो है इसका इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको एक बात बता देता हूँ कि यहाँ पर जो है आप इस setting को डिसेबल भी कर सकते हैं इसी बटन पे दबाकर, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको इस वीडियो में मैं आपको शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ इस setting को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में। सबसे पहले आपको करना क्या है कि setting पेज ओपन कर लीजिए। setting पेज ओपन करने के बाद आपको सबसे ऊपर ये सर्च बार दिखता है, इसे आपको टैप करना है। यहाँ पर आपको जो है color inversion यहाँ पे टाइप कर देना है, color inversion, ठीक है। तो नीचे की साइड में एक ऑप्शन शो हो जाएगा color inversion का, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर जो है आपका फ़ोन आपको डायरेक्टली जो है color inversion के इस setting में लेकर आ जाएगा, ठीक है। तो ये setting जो है मैंने आपको शॉर्टकट तरीके से ढूंढना बता दिया है आपके Motorola E forty Android mobile phone में।